हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड डॉक्टर विजय। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक जो है वो Administration and finance को लेकर के है, क्योंकि इंडिया में जहां-जहां PRINCIPAL और VICE PRINCIPAL की पोस्ट आती हैं वहां ये टॉपिक बेहद इंपॉर्टेंट हो जाता है। केवीएस हो, एनवीएस हो, यूपीएससी दिल्ली के लिए भरता हो या फिर ईएमआरएस जैसे डिपार्टमेंट हो, जहां-जहां बड़े लेवल पर PRINCIPAL VICE PRINCIPAL की पोस्ट आती है, जो कैंडिडेट्स होते हैं, जो एस्पिरेंट्स होते हैं, उनकी सबसे बड़ी दिक्कत होती है Administration and finance से, क्योंकि ये एक बड़ा पोर्शन है। टर्म्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं लेकिन टफ भी होती हैं, जिसकी वजह से सिलेक्शन के ऊपर इसका असर पड़ता है। तो आज हम LTC RULES के बारे में देखेंगे। सीसीए रूल हो, CCRULES हो या दूसरे जितने भी रूल्स हों, वो ऐसे एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो आइए इससे रिलेटेड कुछ Multi Choice Questions देखेंगे और आने वाले एग्जाम्स के लिए जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं उनको इसके साथ हम डिस्कस भी करेंगे। इससे पहले शुरू करूं, मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं कि हम लोग ऑल ओवर इंडिया के अंदर स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाते हैं PRINCIPAL VICE PRINCIPAL का। केवीएस, एनवीएस, ईएमआरएस, यूपीएससी, दिल्ली, सबके लिए मटेरियल आपको दिया जाता है। सबका अपना अपना अलग फॉर्मेट में आप लोगों को ये दे दिया जाएगा। जैसे इसमें सारे सेक्शन देख सकते हैं, जनरल नॉलेज है, टीचिंग एप्टीट्यूड है, जनरल आपका हिंदी है, कंप्यूटर है, इंग्लिश है, रीजनिंग है, जनरल साइंस जीके वाला पार्ट आ जाएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आ जाएगा, चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी है, सप्लीमेंट्री रूल्स है, एजुकेशन एंड एकेडमिक है, Administration finance है, सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड होता है। इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया में हम ये स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाते हैं। जिस भी टॉपिक में प्रॉब्लम आए उसके लिए वीडियो बनाकर आपको अपलोड कर दी जाएगी। देखते हैं सबसे पहला question, up to what amount of advance may be given for both outward and return journey if the leave taken by the official or the anticipates absence of members of family does not exceed 90 days under LTC। अच्छा, इससे शुरू करने से पहले थोड़ा एलटीसी के बारे में आपको मैं बता देता हूं, क्योंकि काफी सारे बच्चों को ये भी डाउट रहता है। लीव ट्रेवल कंसेशंस बोलते हैं इसको, और रूल 1988 के तहत है ये। फुल फॉर्म अगर बाई चांस हालांकि नहीं आएगी, बट कभी-कभी आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए। एलटीसी मतलब लीव ट्रेवल कंसेशंस रूल है 1988 वाला। अब इसमें क्या-क्या चीजें हैं, बहुत सारी चीजें इसमें आ जाती हैं। एक बार, नंबर एक पर आप ध्यान से देखेंगे, they shall come into force on the date of their publication in the official gazette. एक तो इनकी शुरुआत कब से हुई, जब से जैसे ही पब्लिकेशन गजट के अंदर ये पब्लिकेशन इनका हो जाता है वहां से इनकी शुरुआत होती है। दूसरी चीज, सब लोगों के ऊपर ये अप्लाई होते हैं जो जो इसके क्राइटेरिया में आते हैं। उसके अलावा कुछ और टर्म होंगी जो आगे आने वाले समय में आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी, वो सारी चीजों को हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। क्वेश्चन जो पहला है जो आपके सामने स्क्रीन पर है वो है up to what amount of advance may be given for both outward and return journey if the leave taken by the official और the anticipate absence of members of family does not exceed 90 days under ITC. Option देखिए, नंबर एक 60, नंबर दो 90, नंबर तीन 100 और नंबर चार 50। अब देखिए आंसर क्या हो सकता है, 100 रहेगा, 90 रहेगा, 60 रहेगा या फिर आपका 50 रहेगा। तो यहाँ आपका आंसर जो है वो रहेगा 90, 90 डेज वाला होगा। क्वेश्चन नंबर दो, What is the time limit for drawal of LTC advance in case of journey by train? अगर जर्नी बाय ट्रेन वाला केस है उसके अंदर what is the time limit for drawal of LTC advance, कितना समय टाइम पीरियड उसके अंदर रखा गया है। नंबर एक हंड्रेड, नंबर दो वन फिफ्टी, नंबर तीन दो सौ और नंबर चार आपका वन ट्वेंटी फाइव। यहाँ आपका आंसर रहेगा वन ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए है कि what is the time limit for drawal of LTC advance in case of propose journey to be undertaken by other modes, जैसे एयर है, सी है, रोड है, ट्रेन के बजाय अगर अदर मोड में है तो ऐसी, इसमें, ऐसे केस में जो टाइम लिमिट है वो कितना होगा। एक एक देखिए, 65 है, 75 है, 85 है या फिर आपका 95 है। अच्छा, पहले वाली ट्रेन वाली स्थिति से जो ये वाली सिचुएशन है ये बिल्कुल अलग होती है और इसलिए यहाँ जो है वो आपका 65 डेज वाला रहेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, within what period of time and official should furnish railway ticket में numbers, PNR number, ETC to the competent authority from the date of drawal of advance. कितने समय के, कितने समय के अंतराल के दौरान ये आपको देना पड़ता है, within what period of time. ये यहाँ पर साफ साफ पूछ रखा है कि time period of time, period of time आपको बताना है कितने समय, पीएनआर नंबर और टिकट नंबर वगैरह। तो देखिए 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन या फिर आपका 25 डेज। इसमें आपका आंसर जो है वो रहेगा 10। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when LTC advance is taken by the official then within what period of time the LTC claim should be submitted from the date of the return journey. तो date of the return journey कैसे कितने समय के दौरान आपको ये एलटीसी क्लेम आपको सबमिट करना चाहिए। तो ये आपको पूछ रखा है कि within what period of time the LTC claim should be submitted from the date of the return journey. जो रिटर्न जर्नी की डेट है उससे कितने समय के दौरान इसको आपको क्लेम करना चाहिए। देखिए जब आपने एलटीसी एडवांस ले रखा हो तब की स्थिति है ये, 6 महीने है, 3 महीने है, 2 महीने है या फिर आपका 1 महीना है। अब जब when LTC advance is taken तब क्या स्थिति होगी, उस समय आपके लिए रहेगा 1 मंथ का टाइम पीरियड, 1 महीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन ऐसा ही है बट थोड़ा सा चेंज है। When LTC advance is not taken, वहां पर टेकन है, वहां पर एलडीसी एलटीसी एडवांस है, यहां पर नहीं है। Is not taken by the official Then within what time, uh, what period of time the LTC claim should be submitted from the date of the return journey. जब आपने एलटीसी एडवांस ना लिया हो, ऐसी स्थिति में आपका समय क्या रहेगा? छह महीने होगा, तीन महीने होगा, दो महीने होगा या फिर एक महीना होगा। यहाँ पर आपका जो है वो टू मंथ्स रहेगा, दो महीने का टाइम पीरियड रहेगा। उसके बाद है which is not true with reference to the LTC. LTC के मामले में क्या सत्य नहीं है? Only one LTC can be taken for self and family. LTC drawn can be taken for family separately. A and B are correct. A and B are wrong. दोनों ही ठीक हैं, दोनों ही गलत हैं, या ऑप्शन ए है या ऑप्शन बी है। यहां आपका आंसर होगा A. Only one LTC can only one LTC can be taken for self and family. Next question है आपका, how many times home town declared may be changed during the entire service of government officials by the head of the department. How many times hometown declared may be changed during the entire service of government officials by the head of the department. Head of the department के द्वारा पूरी सर्विस के दौरान कितनी बार इसको चेंज किया जा सकता है, डिक्लेयर किया जा सकता है? एक बार, दो बार, तीन बार या फिर चार बार। आंसर रहेगा आपका सिर्फ सिंगल टाइम, वन टाइम, एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ये मैं डिटेल में ज्यादा इसलिए नहीं जा रहा हूं क्योंकि ये टॉपिक आप लोगों का हो चुका है, जो पेड बैच वाले बच्चे उनका हो चुका है और मैं किसी न किसी दिन उसको अपलोड करके यूट्यूब के ऊपर भी किसी दिन डाल दूंगा, क्योंकि यहाँ बच्चों को सिर्फ जिस क्लास में मैं डिस्कस कर रहा हूँ इसमें बच्चों को सिर्फ क्वेश्चन आंसर ही ज्यादा चाहिए होते हैं, बाकी नॉर्मल चीजें हैं आप सब लोगों को ऑलरेडी पता होता है। Within what period of time each batch should complete the return journey of its outward journey when LTC availed by the member of government official in different batches? कितने दौरान? सिक्स मंथ का टाइम, थ्री मंथ्स का टाइम, टू मंथ का टाइम या फिर वन मंथ का टाइम। यहां आपका आंसर होगा सिक्स मंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many days minimum earn leave must be credited for encashment of earn leave while availing LTC. How many days minimum earn leave, कितने दिन की सबसे कम EL must be credited must be credited to encashment of earn leave while availing LTC. इसके दौरान कितने समय का कम से कम आप बताना है, ट्वेंटी, फिफ्टी, फोर्टी या फिर आपका आंसर थर्टी, कम से कम आपका थर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many days leave encashment to a re employed pensioner if he is entitled to LTC including the number of days already availed for encashment for LTC while in service? 60, 90, 100 या फिर 50। उसे थोड़ा सा चेंज करके इन्होंने डाल दिया, तो इस स्थिति में आपका आंसर जो है वो 60 रहेगा। बिल्कुल कई जगह बिल्कुल माइनर सा गैप होता है क्वेश्चन टू क्वेश्चन में, वो आपको समझना है। नेक्स्ट है, is there if there is any change in the intended place of visit the government official should intimate the same to the Khalistan before commencement of the journey. अगर थोड़ा बहुत चेंज होता है तो कैसे उस स्थिति में same to the Khalistan before commencement of the journey. Head of the department को बताना है, हेड क्लर्क को बताना है, कंट्रोलिंग ऑफिसर को बताना है और आपका अकाउंट ऑफिसर को। यहाँ तो मुझे लगता है कि ज़्यादा समस्या नहीं होगी आप लोगों को और लेडीज का आंसर पता होगा। कंट्रोलिंग ऑफिसर को आप लोगों को यहाँ पर सूचित करना होता है, इंटीमेट करना होता है अगर चेंज हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is entitled for LTC? Who are appointed to civil service and post including civilian government servant in the uh, defense service in the connection with the affair of the union, who are employed under a state government and who are on deputation with central government, who are appointed on contract base या who are re-employed after the retirement। चारों ही रहेगा, ऑल ऑफ द अबव, चारों ही आपका आंसर रहेगा, सभी ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many days maximum earn leave encashment is admissible to the both husband और wife who are government servant. Husband और वाइफ अगर दोनों गवर्नमेंट सर्विस हैं तो फिर मैक्सिमम कितने दिन, कितने ईएल को आप इनकैशमेंट के रूप में स्वीकारवा, स्वीकार करवा सकते हैं या स्वीकार्य होता है। उसमें 60 days each of them, 90 days each of them, A and B दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। अगर हस्बैंड वाइफ दोनों हैं तो ज्यादा से ज्यादा कितने दिनों की ईएल को आप स्वीकार्य करवा सकते हैं, ऐसी स्थिति में 60 डेज ईच ऑफ देम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how long time minimum continuous service must be completed by a government servant to be eligible for availing LTC on the date of journey. LTC date of journey के ऊपर एलटीसी को अवेल करने के लिए how long time minimum continuous, कितने समय का लगातार सर्विस होना चाहिए। ऐसी स्थिति में आंसर होगा एक साल का होना चाहिए, दो साल का होना चाहिए, दो महीने का होना चाहिए या फिर एक महीने का होना चाहिए। ऐसी में आपका आंसर जो रहेगा वो रहेगा मिनिमम वन ईयर तो होना ही चाहिए अगर आपको इस सर्विस को अवेल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which, uh, which one is not true regarding LTC concession availability? Which one is not true regarding LTC concession availability? LTC concession availability के लिए कौन सा इसमें से सत्य नहीं है? It can avail during study leave, it can avail during weekend, uh, weekend and other period of holidays alone. अब देखिए, it can avail during study leave, it can avail during weekend and other period of holidays. मुझे लग रहा है कि इसका आंसर ऑटोमेटिकली आपको पता होगा, बी आंसर आ जाएगा, ओनली बी इज राइट, तो आपका आंसर यहाँ पर डी होगा क्योंकि बी वाला ठीक था और ऑप्शन इन्होंने आगे दिए नहीं तो डी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many earn leave can be encashment at a time while on proceeding LTC. जब एलटीसी प्रोसीडिंग में हो तो कितने दिनों की लीव को, अर्न लीव को, ईएल को इनकैशमेंट हो सकता है एक बार में, at a time, at a time मतलब उसी समय के दौरान, 40 डेज, 30 डेज, 20 डेज या फिर 10 डेज। आंसर आएगा आपका 10 डेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many maximum earn leave can be encashment during the entire career for the purpose of the availing LTC. पूरे कैरियर के अंदर How many maximum earn leave can be encashment, कितने ईएल को इनकैशमेंट किया जा सकता है पूरे करियर के अंदर पर्पज ऑफ अवेलिंग एलटीसी के दौरान? 50 डेज, 60 डेज, 70 डेज या फिर 90 डेज। आंसर होगा आपका 60 डेज। नेक्स्ट है the first two year block of home town concession for LTC is started from, कब से शुरू होता है? उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन से शुरू हुआ, उन्नीस सौ पैंतालीस चालीस से, इक्यानवे बानवे से या फिर दो हज़ार बीस इक्कीस से। पहली बार शुरू हुआ ये 1956-57 से। नेक्स्ट है the first four year block of concession to visit any place in India for LTC started, पूरे एनी प्लेस इंडिया, पूरे इंडिया के अंदर कब से? इक्यावन छप्पन से, साठ तिरसठ से, चौहत्तर सतहत्तर से या फिर दो हज़ार एक चार से। आंसर होगा ऑल ओवर इंडिया में उन्नीस सौ चौहत्तर के सतहत्तर के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है how much advance can be granted for the purpose of LTC probable amount. How much advance can be granted, कितना एडवांस ग्रांट हो सकता है for the purpose of LTC probable amount, कितना? 70%, 80%, 90% या फिर 100%। आंसर आ जाएगा आपका 90%। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is not included in family for the purpose of LTC. LTC के पर्पज में परिवार के अंदर कौन शामिल नहीं होता है? Step parents, step children, unmarried major brother या फिर ऑल। आंसर आ जाएगा आपका अनमैरिड मेजर ब्रदर। ये जो है वो फैमिली में काउंट नहीं होता है जब आपका पर्पज एलटीसी का होता है तो, क्योंकि स्टेप पेरेंट्स भी होते हैं, स्टेप चिल्ड्रन भी होते हैं और बाकी अगर आप हस्बैंड वाइफ तो उसमें हो, होते ही होते हैं और उसके अलावा दो आपके बच्चे भी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the development income from all source sources should not exceed the amount, the dependence sorry the dependency income from all sources should not exceed the amount, कितने अमाउंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए? 9000, 8000, 10000 या फिर 15000। आंसर होगा आपका 9000। अगला question, concession for one block can be carried forward, concession for one block can be carried forward Khalistan of the next block, 1 year, 2 year, 2 महीने, 2 मंथ या और या 1 मंथ। आंसर आ जाएगा आपका 1 ईयर। नेक्स्ट है how long distance travel is reimbursable, कितना लंबा डिस्टेंस जो है ट्रेवल जो है, कितने लंबे डिस्टेंस का ट्रेवल जो रिइंबर्सेबल है in case where journey on LTC involve travel by private transport, जब एलटीसी में जो यात्रा है वो प्राइवेट ट्रांसपोर्ट ही हो, ओवन अरेंजमेंट हो, इफ नो पब्लिक ट्रांसपोर्ट, अगर किसी जगह के ऊपर पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल ना हो तो ऐसी स्थिति में प्राइवेट ट्रांसपोर्ट या अपने अरेंजमेंट के द्वारा अगर यात्रा करनी हो तो कितने डिस्टेंस का जो ट्रेवल है वो एलटीसी के दौरान उसकी यात्रा को रिम्बर्सेबल माना जा सकता है या रिम्बर्स हो सकता है। 50 किलोमीटर, 100 किलोमीटर, 70 किलोमीटर या 90 किलोमीटर। आंसर आ जाएगा आपका 100 किलोमीटर तक की आपकी रिम्बर्सेबल होती है।
नेक्स्ट है, who can allow the use of own car hire taxi on account of physical handicap, disability of the government servant और his her develop dependent family member subject to condition. कौन अलाउ करेगा? Head of department, head clerk, controlling officer या आपका अकाउंट ऑफिसर। ऐसी स्थिति में जो सिचुएशन है वो चेंज हो जाएगी। यहाँ आपका जो आंसर होगा वो हेड ऑफ डिपार्टमेंट पे आ जाएगा, इसके पास ही पावर है। ये तो ये कुछ क्वेश्चन है जो एलटीसी को लेकर के थे। और कोई टॉपिक अगर आपको लगता हो कि इसके ऊपर टॉपिक पे आने चाहिए, 2018 वाला पेपर हम डिस्कस करने वाले हैं, 15 वाला डिस्कस करने वाले हैं, केवीएस का 16 वाला करने वाले हैं, यूपीएससी वाला पेपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, एनवीएस का होगा, ईएमआरएस के तो ऑलरेडी कुछ क्वेश्चन डाले भी जा चुके हैं। तो अब कोशिश रहेगी कि एमसीक्यू डिस्कस किए जाएं ताकि आप लोगों का एग्जाम जब भी हो तभी आप लोगों की तैयारी जो है बुलंद रहे। तो आज के लिए इतना ही था। स्टडी मटेरियल ऑर्डर करना तो इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया में हमारा मटेरियल पहुंचाया जाता है और हम कोशिश करेंगे कि जो पेड क्लासेज वाले वीडियोज हैं वो भी जो जिनमें पूरे टॉपिक के टॉपिक कवर किए गए हैं वो भी जैसे जब जैसे ही पॉसिबल हो आप लोगों के लिए चैनल पर अपलोड करवा दिए जाएंगे। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।